SDM जोती मौरिया और उनके पती सफाई कर्मी आलोक मौरिया के बीच चल रहे विवाद में एक नया मोड आ गया है एक वीडियो इंदनों सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है दावा किया गया कि ये वीडियो जोती मौरिया का है जिसमें वो पती आलोक से जगड़ा करने के दौरान उनके घरवालों को भला बुरा बोल रही है हलांकि न्यूज एपिन इस वीडियो की पुष्ट नहीं करता दावा ये भी किया गया कि ये वीडियो उस समय का है जब आलोक मौरिया को जोती मौरिया के नए रिष्टे के बारे में पता चल गया था आरोप है कि जोती मौरिया के नए रिष्टे के बारे में जब आलोक मौरिया ने उनसे पूछा तो वो भड़क गई उन्होंने एक जटके में उनसे नाता तोल दिया उनका ये भी आरोप है कि उन्होंने ना सिर्फ रिष्टा तोड़ा बलकि वो किसी दूसरे के लिए उनके 13 साल के प्यार को ठोकर मार कर चली गई इस वीडियो के अलावा पती पतनी के बीच चल रहे इस जगडे का एक ऊडियो भी सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया दावा किया गया कि ये आडियो SDM जोती मौरिया और उनके पती आलोक मौरिया का है जिसमें जोती अपने पती से तलाख मांगती सुनाई दी उनके साथ रहने की गुजारिश करते रहे वाइरल हो रहे इस ओडियो में जोती मौर्या अपने पती से तलाक लेने की बात कहती सुनी गई हाना कि इस ओडियो की न्यूज 18 पुश्टी नहीं करता वाइरल हो रहा है ये ओडियो कप का है इसकी जानकारी नहीं मिल पाई आरोग है कि जोती मौर्या के नए रिष्टे के बारे में जब आलोग मौर्या ने उनसे पूछा तो वो भड़क गई उन्होंने एक जटके में नाता तोल डिया आलोग मौर्या का आरोप है कि जोती मौर्या उन्हें उनकी बेटियों तक से नहीं मिलने दे रहे जबकि बार-बार वो उनसे अपनी बेटियों से मिलने देने की मिनत है कर रहे है मैंने सब उनको 22 परोड़ी को रंगे हाथ अपने आवास पर पकड़ लिया था हाला कि जोती मौर्या ने न सिर्फ अपने पती आलोग मौर्या के आरोपों को खारिश कर दिया बलकि उन्हें जूटा तक बता दिया कर दो अपने कर दो दो अपने कर दो दोस्पने जोटा है